हमारी अमेजिंग आँखें इस खूबसूरत दुनिया को देखने में हमारी मदद करती हैं। लेकिन आओ आज देखते हैं कि हमारी आँखें कैसे दिखती हैं अंदर से, उसके पार्ट्स क्या क्या हैं और उनके फ़ंक्शंस क्या क्या हैं। तो अगर मैं इस चेहरे को छुपा दूँ तो तुम्हें आँख कुछ ऐसी दिखने वाली है, एक बॉल के शेप में, और इसे हम बुलाते हैं आई बॉल। अब अगर इसे मैं साइड से देखूँ तो मुझे कुछ ऐसा दिखने वाला है आँख। हाँ, ये हो गया बॉल वाला पार्ट, ये हो गया कलर्ड वाला पार्ट, और इसके ऊपर आँख ये थोड़ी उभरी होती है बाहर के साइड में, थोड़ी कॉन्वेक्स शेप की होती है। अब मैंने इसे थोड़ा ट्रांसपेरेंट कर दिया है ताकि हमें इसके अंदर की चीजें दिख सकें। अब हम बात करते हैं इस कलर्ड वाले पोर्शन के बारे में। तो इसे हम बुलाते हैं आइरिस। तो जब भी तुम किसी की आँख के कलर के बारे में बात कर रहे हो ना, तो असल में तुम उसके आइरिस के कलर के बारे में बात कर रहे हो। अब अलग-अलग लोगों की आइरिस की कलर अलग-अलग होती है। अब ऐसा क्यों होता है यार? तो देखो, जब भी हमारी आँखों पे लाइट पड़ रही होती है, व्हाइट लाइट, तो ये जो आइरिस है ना, इसके अंदर एक पिगमेंट होता है जो कि लाइट की एक पर्टिकुलर कलर को रिफ्लेक्ट करता है। अब इस आइरिस का पिगमेंट ये ग्रीन कलर की लाइट को रिफ्लेक्ट करने वाला है और इसलिए हमें ये आइरिस ये ग्रीन कलर की दिखती है। अब अलग-अलग लोगों की आइरिस में जो पिगमेंट होता है ना, वो अलग-अलग कलर की लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ देखो, मेरे दोस्त की आइरिस ये ब्राउन कलर की है, और ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी आइरिस का पिगमेंट ये ब्राउन कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है और इसलिए हमें ये ब्राउन कलर की दिख रही है। अब इस आइरिस के बीच में तुम्हें एक ब्लैक कलर का स्पॉट दिख रहा होगा। अब सभी की आँखों में ये स्पॉट ये कॉमन होता है, तो इसे हम बुलाते हैं प्यूपिल। आओ इसे लिख लेते हैं। और ये एक छेद है, ये एक होल है जिसके थ्रू लाइट एंटर कर सकती है हमारी आँखों के अंदर। देखो, जो भी लाइट रेस आइरिस पे पड़ रही थी ना, वो या तो रिफ्लेक्ट हो जाएँगी या तो अब्जॉर्ब हो जाएँगी, लेकिन जो लाइट रेस इस ब्लैक स्पॉट पे, इस छेद पे पड़ेंगी ना, वो अंदर चली जाएँगी कुछ ऐसे, और फिर ये अंदर जाके हमारी आँखों के अंदर इमेज बनाने वाली है बाहर की चीजों की, और इसी की मदद से हम बाहर की चीजों को देख पाते हैं। अब देखो, आइरिस का एक और इंपॉर्टेंट काम है कि वो इस छेद की साइज को कंट्रोल करता है, इस प्यूपिल की साइज को कंट्रोल करता है। देखो, जब बाहर दिन का टाइम हो रहा हो, दोपहर का टाइम मान लो, तो बहुत रोशनी होने वाली है, तो उस टाइम बहुत ही लाइट रेस तुम्हारी आँखों के ऊपर पड़ने वाले हैं। अब अगर बहुत सारी लाइट रेस तुम्हारी आँखों के अंदर एंटर कर गए तो वो आँखों के सेल्स को बर्न कर सकते हैं, उन्हें डैमेज पहुँचा सकते हैं। तो इसे बचाने के लिए आइरिस दिन के टाइम ये प्यूपिल को छोटा कर देता है, कुछ ऐसे, ताकि कम लाइट रेस हमारी आँखों के अंदर जाएँ और फिर भी हम अच्छे से देख पाएँ बाहर की चीजों को। लेकिन शाम के समय जब बाहर की रोशनी बहुत ही कम हो, तब तो हमें ज्यादा रोशनी चाहिए होती है बाहर की चीजों को देखने के लिए। तो उस टाइम आइरिस इस छेद को, इस प्यूपिल को बड़ा कर देता है, कुछ ऐसे, ताकि अब ज्यादा लाइट रेस हमारी आँखों के अंदर जाएँ और हम बाहर की चीजों को क्लियरली देख पाएँ। तो यानी कि हमारी आइरिस ये खिड़की पे लगे हुए पर्दे की तरह काम करती है। जब बाहर दोपहर का समय हो तो तुम पर्दे को ऑलमोस्ट पूरा क्लोज कर देते हो ताकि बहुत ही कम लाइट रेस अंदर आ पाए, और जब शाम का समय हो तो तुम पर्दे को ऑलमोस्ट पूरा खोल देते हो ताकि ज्यादा रोशनी अंदर आ पाए और तुम चीजों को देख पाओ। अब देखो, यही एक्सपेरिमेंट तुम खुद घर पे भी कर सकते हो। एक डार्क रूम में जाना और फिर शीशे के सामने खड़े होकर अपने प्यूपिल को देखना। देखो, इस समय तुम्हारी प्यूपिल ये बहुत ही बड़ी होगी, लेकिन जैसे ही तुम लाइट को ऑन करोगे ना, तो वैसे ही तुम्हारी प्यूपिल ये छोटी होती चली जाएगी।
अब आओ बात करते हैं आई के कुछ और पार्ट्स के बारे में। उसके लिए मैं इस आयरिस को यहाँ पे छुपा देता हूँ। मैंने यहाँ पे आयरिस का क्रॉस सेक्शन बना दिया है। ये ग्रीन वाला पार्ट ये हो गया आयरिस, और ये बीच में जो होल है ये हो गया प्यूपिल। लाइट इसके थ्रू एंटर करेगी और फिर ये मिलने वाली है इस कॉन्वेक्स शेप के लेंस से। ये हो गया हमारी आँखों का लेंस, आई लेंस। देखो इसका काम है कि इनकमिंग लाइट रेस को फोकस कर देता है इस पीछे वाली सरफेस पे, और फिर यहाँ पे एक क्लियर इमेज बन जाती है। अब देखो ये जो ये बल्ज्ड पोर्शन है, उभरा हुआ पोर्शन, इसे हम बुलाते हैं कॉर्निया। इसे हम बुलाते हैं कॉर्निया। लाइट रे जब हमारी आँखों में पड़ती हैं तो सबसे पहले ये कॉर्निया से ही मिलती हैं, उसके बाद ही अंदर जाती हैं। अब देखो कॉर्निया और लेंस के बीच का पोर्शन ये भरा हुआ होता है वाटर से। वैसे 99.9% वाटर होता है, 0.1% कुछ विटामिन और प्रोटीन्स वगैरह होते हैं। और इस पोर्शन को हम बुलाते हैं aqueous humour. Aqueous humour, aqueous का मतलब हो गया वाटरी, क्योंकि ये मैक्सिमम वाटर कहीं तो बना हुआ है। अब देखो कॉर्निया और ये लेंस, ये दोनों ही कॉन्वेक्स शेप की हैं, तो ये दोनों मिलके हमारी आँखों की कन्वर्जिंग लेंस सिस्टम बनाती हैं। ये दोनों मिलके इनकमिंग रेस को कन्वर्ज करती हैं ताकि कि एक शार्प इमेज हमें इस पीछे वाले सरफेस पे मिल जाए। अब देखो मैक्सिमम रिफ्रैक्शन ये कॉर्निया पे ही होता है, क्योंकि जो लाइट रेस एंटर कर रही है ना वो एयर से आ रही हैं और फिर कॉर्निया के बाद में वाटर का सिस्टम। तो यानी कि यहाँ पे maximum change in refractive index होता है और इसलिए लाइट की मैक्सिमम बेंडिंग ये कॉर्निया के ऊपर ही होती है। उसके बाद लाइट रेस प्यूपल के थ्रू लेंस पे हिट करती हैं। अब लेंस जो है ना ये हल्का एडजस्टमेंट प्रोवाइड करता है इन लाइट रेस को, ताकि ये लाइट रेस कंप्लीटली फोकस हो जाए इस पीछे वाले सरफेस के ऊपर ही और यहीं पे एक फोकस्ड इमेज हमें मिले। अब देखो इस पीछे वाले सरफेस को, इसे हम बुलाते हैं रेटिना। अब अगर इस रेटिना के ऊपर हमें एक फोकस इमेज मिले ना तो हम उसे क्लियरली देख पाएँगे, उसे क्लियरली रीड कर पाएँगे। लेकिन अगर एक फोकस इमेज नहीं मिल रही है तो हमें बाहर की चीजें धुंधली नजर आने वाली हैं। तो यानी कि रेटिना ये एक स्क्रीन की तरह काम करता है, एक पर्दे की तरह, जिसपे कि इमेज बन सके। अब देखो तुम ये सोच रहे होगे कि अगर इस पे इमेज बन जाए तो हम इसे कैसे देख पाते हैं। तो ऐसा इसलिए क्योंकि रेटिना जो है ना ये लाइट सेंसिटिव सेल्स से बना हुआ है, यानी कि उस पर अगर इन सेल्स पे अगर लाइट पड़े तो ये सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं, ये लाइट को फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देते हैं। और फिर यहाँ पे क्या होता है, रेटिना पे कुछ नर्व्स होती हैं, ऑप्टिक नर्व्स, जो कि इन सिग्नल्स को, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ले जाती हैं हमारे ब्रेन के पास, और हमारा ब्रेन ये कंस्ट्रक्ट कर लेता है कि ये इमेज कैसी होने वाली है और फिर हमें बताता है कि बाहर की दुनिया कैसी दिख रही है। तो इन नर्व्स को हम बुलाते हैं ऑप्टिक नर्व्स। आओ लिख लेते हैं यहाँ पे। अब देखो रेटिना और लेंस के बीच का जो पोर्शन है ये भरा हुआ होता है एक जेली लाइक मटेरियल से, इसे हम बुलाते हैं विट्रस ह्यूमर। विट्रस का मतलब हो गया ग्लासी। अब ये ग्लास की तरह कठोर तो नहीं बल्कि ग्लास की तरह ट्रांसपेरेंट जरूर है, ताकि लाइट इसे पास कर सके। अब देखो इसका फंक्शन ये होता है कि ये हमारी आई बॉल को सपोर्ट प्रोवाइड करे। अब अगर विट्रस ह्यूमर नहीं होता तो आई बॉल ये स्फेरिकल तो नहीं रह पाती, ये तो पिचक जाती ना। तो यहाँ हमारे पास हो गया एक्वस ह्यूमर जो कि वाटरी है और ये कॉर्निया और लेंस को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे विट्रस ह्यूमर ये जेली लाइक है और ये हमारे आई बॉल को सपोर्ट प्रोवाइड करता है।
अब आओ एक आखिरी चीज़ के बारे में बात करते हैं, इन फाइबर लाइक मटेरियल्स के बारे में जिन्होंने हमारे लेंस को पकड़ रखा है। इन्हें हम बुलाते हैं सीलरी मसल्स। अब देखो ये सीलरी मसल्स ये हमारे लेंस के शेप को बदल सकती हैं। तो हाँ, हमारा लेंस ये एक रिजिड मटेरियल का नहीं बना हुआ है, बल्कि ये एक जेली लाइक मटेरियल का बना हुआ है। और अगर तुम इसे पिचकाओगे ना तो ये पिचक जाने वाला है। और इसकी जो कर्व्ड पोर्शन है ना, ये और ज़्यादा कर्व्ड हो जाने वाली है। और अगर तुम इसे खींचोगे तो ये एलोंगेट हो जाने वाला है और इसकी कर्वेचर ये पतली हो जाने वाली है। अब तुम सोच रहे हो कि यार इसका क्या फ़ायदा है? तो देखो हमारी आँखें अलग अलग दूरी पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स पे फोकस कर सकती हैं, उनकी इमेज को सेम डिस्टेंस पे बना सकती हैं। अब ऐसा करने के लिए हमारे लेंस के पावर को चेंज होना पड़ेगा और ऐसा करने के लिए हमें अपने लेंस के कर्वेचर को चेंज करना पड़ेगा और वही करने में मदद करती है हमारी सीलरी मसल्स। अब आप इसे और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो आप केवल फोकस करते हैं हमारे लेंस पे। अब मान लो कि तुम किसी दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, तो दूर रखा हुआ ऑब्जेक्ट है तो इसलिए उससे जो इनकमिंग रेस होंगी ना, इंसिडेंट रेस, ये ऑलमोस्ट पैरेलल होने वाली है। और क्योंकि तुम इसे क्लियरली देख पा रहे हो, इसका मतलब कि उसकी एक क्लियर इमेज, उसकी एक फोकस्ड इमेज ये लेंस बना दे रहा होगा यहाँ रेटिना के ऊपर। तो यानी कि ये लेंस इनकमिंग पैरेलल रेस को फोकस कर दे रहा है रेटिना के ऊपर, कुछ ऐसे। देखो ये होगी रे डायग्राम, पैरेलल रेस आ रही है और ये लेंस उसे फोकस कर दे रहा है रेटिना के ऊपर। अब देखो इस केस में लेंस इनकमिंग रेस को बहुत ही हल्का रिफ्रैक्ट कर रहा है, बहुत ही हल्का बेंड कर रहा है, कुछ 10 डिग्री का एंगल मान लो। यानी कि इस केस में required power of the lens ये थोड़ी कम होने वाली है। लेकिन अब अगर ऑब्जेक्ट ये तुम्हारी आँखों के पास आ जाए कहीं यहाँ पे, तो देखो इस केस में जो रेस आ रही होंगी ना तुम्हारी आँखों पे, ये तो डाइवर्जेंट रेस होने वाली है यार, ये तो पैरेलल नहीं होने वाली है। लेकिन देखो अगर अभी भी तुम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रहे हो, इसका मतलब इस ऑब्जेक्ट की भी इमेज बिल्कुल यहीं पे बन रही होगी। तो यानी कि रिफ्रैक्टेड रेस ये तो बिल्कुल ऐसे ही दिखने वाली है। लेकिन इस बार लेंस को, रेस को, इनकमिंग रेस को ज्यादा बेंड करना पड़ेगा, ज्यादा मोड़ना पड़ेगा ताकि वो यहाँ रेटिना पे फोकस्ड हो पाए। देखो मैं यहाँ पर रे डायग्राम तुम्हें दिखाने वाला हूँ, तुम एक बार अमाउंट ऑफ बेंडिंग पे ही फोकस करना। तो यहाँ तुम देख सकते हो जब ऑब्जेक्ट पास में आ गया तो ये इंसिडेंट रेस ये डाइवर्जेंट थी और ये ऐसे चली जाती, लेकिन हमारे लेंस ने अब इन इनकमिंग रेस को इतना बेंड कर दिया है, ऑलमोस्ट 45 डिग्री से बेंड कर दिया है ताकि ये यहाँ रेटिना पे फोकस हो पाए। तो यानी कि जब ऑब्जेक्ट पास में होता है तो लेंस को ज़्यादा बेंड करने की जरूरत पड़ती है, यानी कि ज़्यादा पावर रिक्वायर्ड है लेंस की। लेकिन जब ऑब्जेक्ट दूर रखा हो तो हमें लो पावर रिक्वायर्ड होती है, लो बेंडिंग रिक्वायर्ड होती है। तो देखो कैसे अलग अलग दूरी पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स पे फोकस करने के लिए हमें अलग अलग पावर की लेंस की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखो यार हमारी आँखों में लेंस तो एक ही है, हम लेंस को तो बदल नहीं सकते हैं। तो हम क्या करते हैं कि लेंस के कर्वेचर को बदल देते हैं, इसे पतला और मोटा करते हैं डिपेंडिंग ऑन किस चीज़ पे हम फोकस कर रहे हैं। अगर हम किसी दूर की चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं तो हमें एक कम पावर की लेंस चाहिए होती है जो कि लाइट रेस को कम बेंड करे। तो उस केस में हमारी सिलरी मसल्स ये रिलैक्स हो जाती हैं, ये हमारे लेंस को इलोंगेट कर देती हैं।
ताकि इसकी कर्वेचर ये कम हो जाए और ये लाइट रेस को कम बेंड करे, इसकी पावर कम हो जाए। लेकिन जब हम पास की चीज़ों पर फोकस कर रहे होते हैं तो उस केस में हमें एक हाई पावर के लेंस की ज़रूरत होती है ताकि हम इन डाइवर्जेंट रेस को ज़्यादा बेंड कर पाएँ। तो उस केस में हमारी सीलरी मसल्स ये लेंस को पिचका देती है ताकि इसका कर्वेचर ये बड़ा हो जाए और उसके बाद ये ज़्यादा बेंड करने लगे, इसकी पावर बढ़ जाए। तो ऐसे ही सीलरी मसल हमारे आई लेंस के शेप को चेंज कर सकती है, इसके पावर को चेंज कर सकती है। तो सीलरी मसल के इसी पावर को हम बोलते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन। अगर तुम पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट्स जैसे कि ये बैटमैन, इस पे फोकस करो तो तुम्हें दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट्स जैसे कि ये पेड़, ये धुंधली नजर आने वाली है। अब अगर तुम इस पेड़ पे फोकस करो तो तुम्हें ये बैटमैन जो कि पास में रखा हुआ है ये धुंधला नजर आने वाला है। तो ऐसा कैसे कर पाती है हमारी आँखें, आओ इसी के बारे में बात करते हैं। वैसे अगर मैं तुम्हें शॉर्ट में बताऊं ना तो हमारी आँखों के अंदर जो लेंस होता है आई लेंस, ये अपनी फोकल लेंथ को चेंज कर सकता है और अलग-अलग डिस्टेंस पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स को फोकस कर सकता है। अब आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। अब इसे समझने के लिए मैंने ह्यूमन आई का एक सिंपल सा डायग्राम बना रखा है। देखो वैसे तो ह्यूमन आई एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होती है, उसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन अभी मैं कुछ-कुछ चीज़ों को ही दिखा रहा हूँ जिसकी हमें ज़रूरत है इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। जैसे कि ये हो गई एक कॉन्वेक्स लेंस, अब ये इंसिडेंट रेस को कन्वर्ज करने वाली है, और ये हो गई रेटिना। रेटिना एक स्क्रीन होती है, एक पर्दा, जिसपे कि रेस अगर इंसिडेंट हो और शार्प इमेज बने तो हमें बाहर की ऑब्जेक्ट्स क्लियरली दिखने वाली है। जैसे कि अगर तुम एक मूवी थिएटर में बैठो ना तो सामने तुम्हारे होता है पर्दा और पीछे होता है प्रोजेक्टर, जिससे कि लाइट रेस निकलती हैं और पर्दे पे इमेज बन जाती है। अब अगर शार्प इमेज बने तो तुम्हें क्लियरली दिखने वाला है कि क्या मूवी चल रही है। ठीक वैसा ही कुछ यहाँ पे हो रहा है। अगर इंसिडेंट रेस कंप्लीटली कन्वर्ज कर जाए, इंटरसेक्ट कर जाए यहाँ पे, तो एक क्लियर इमेज बनने वाली है बाहर के ऑब्जेक्ट्स की। अब आप सबसे पहले हम ट्री पे फोकस करते हैं। तो सबसे पहले मैं बना दूँगा अपनी आई लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस, और इस पे मेरी ट्री कुछ बहुत ही दूर पे खड़ी है। देखो यहाँ पे मैंने दो लाइन इसलिए बनाया है दिखाने के लिए कि मेरी ट्री ये आई से बहुत ही दूर पे खड़ी है। अब देखो मेरी आँखें इस ट्री को क्लियरली देख पा रही हैं, यानी कि इस ट्री की एक क्लियर इमेज, एक फोकस्ड इमेज बननी चाहिए मेरी रेटिना के ऊपर। अब आप क्या करते हैं कि रे डायग्राम्स का इस्तेमाल करके इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनाते हैं इस लेंस के थ्रू। अब देखो अगर इमेज बनाना है तो सबसे पहले मैं ऑब्जेक्ट पे कोई एक पॉइंट लेने वाला हूं और उस पॉइंट से मैं कुछ दो रेस को ऐसे चूज करूँगा जिनके पाथ को मैं ड्रॉ कर सकूँ क्लियरली, ईजिली। अब देखो अगर ऑब्जेक्ट कहीं दूर पे रखा हो, इन्फिनिटी पे, तो मुझे पता है कि उनसे जो इंसिडेंट रेस निकलेंगी ना, जो कि मेरे आंख पे इंसिडेंट होने वाली हैं, वो रेस ऑलमोस्ट पैरेलल होने वाली हैं, ऑलमोस्ट पैरेलल, उनके बीच में एंगल बहुत ही कम होने वाला है। तो यानी कि अगर मैं इस ट्री पे कोई से भी पॉइंट लूं और उसे दो रेस को निकालूं तो वो मेरे आंखों पे पैरेलली इंसिडेंट होने वाली हैं। अब यहाँ इस केस में मान लेते हैं कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल होने वाली हैं, ताकि हमें समझने में थोड़ी आसानी हो जाए।
तो यानी कि मैं कुछ ऐसी रेस को लेने वाला हूँ। ये दोनों ही रेस ये किसी एक पॉइंट से आ रही हैं, इस ट्री के किसी एक पॉइंट से इंसिडेंट हो रही है हमारी आई पे, और ये इसलिए ऑलमोस्ट पैरेलल है क्योंकि ये ट्री बहुत ही दूर पे रखा हुआ है। अब देखो, ये वाली रे ये पास कर रही है हमारी लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से, तो यानी कि बिल्कुल ही अनडेविएटेड पास करने वाली है, इसके पास में कोई भी चेंज नहीं आने वाला है, और ये हमारे रेटिना को जाके यहाँ पे इंसिडेंट करने वाली, यहाँ पे टकराने वाली है। अब क्योंकि हम इस ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रहे हैं, इसका मतलब कि इसकी शार्प इमेज बन रही होगी हमारे रेटिना पे। इसका मतलब कि इस ऑब्जेक्ट के किसी भी पॉइंट से जो इंसिडेंट रेस होगी ना, वो रिफ्रैक्ट करने के बाद एक ही पॉइंट पे मिलनी चाहिए हमारे रेटिना पे। तो ये वाली रे ये मिल रही है रेटिना से यहाँ पे, तो यानी कि ये सेकंड वाली रे ये कॉन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट करने के बाद ये भी यहीं पे मिलनी चाहिए, यानी कि ये कुछ ऐसे बेंड कर जाएगी रिफ्रैक्ट करने के बाद, और ये दोनों यहाँ इस पॉइंट पे रेटिना के ऊपर कन्वर्ज करने वाले हैं, और फिर हमारी इस पॉइंट की एक शार्प इमेज बन जाने वाली हमारे रेटिना के ऊपर। अब देखो, ये इंसिडेंट रे ये तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही थी, और हमें ये पता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाने वाली रे कॉन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट करने के बाद फोकस के थ्रू ही जाती है, प्रिंसिपल फोकस के थ्रू। यानी कि मुझे ये पता चल गया कि ये वाली पॉइंट ये होने वाली है principal focus of our eye lens, जब हमारी आई लेंस किसी दूर के ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हो, और ये वाली दूरी ऑप्टिकल सेंटर से इस पॉइंट तक की दूरी, इसे हम कह देंगे फोकल लेंथ। अब आओ इसी केस में हम बात करते हैं कि जब हम किसी दूर की ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हो तो पास की ऑब्जेक्ट्स जैसे कि बैटमैन ये धुंधली क्यों दिखाई दे रही थी। तो यहाँ पे है मेरा बैटमैन और ये कुछ पास में है मेरे आँख के, इन कंपैरिजन टू ये ट्री ये बहुत ही पास में है। अब देखो, अभी भी हम इस ट्री पे फोकस कर रहे हैं, तो यानी कि हमारी ये हो गई प्रिंसिपल फोकस। अब मैं इस बैटमैन की इमेज बनाने वाला हूँ इस कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू, तो यानी कि मैं सेम चीजें करने वाला हूँ। एक पॉइंट लेंगे बैटमैन पे और उसे दो ऐसी लाइट रेस को निकालेंगे जिनके पाथ को हम बना सकें ईजिली। तो एक रे तो होगी ये वाली जो कि जाएगी ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू अनडेविएटेड और यहाँ पे रेटिना के थ्रू इंटरसेक्ट करेगी, और दूसरी लाइट रे ये जा रही है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। अब मुझे पता है कि जो light rays parallel to principal axis जाएं वो रिफ्रैक्शन के बाद प्रिंसिपल फोकस के थ्रू पास करती हैं। अब क्योंकि अभी भी हम इस ट्री पे फोकस कर रहे हैं तो यानी कि प्रिंसिपल फोकस ये वाली पॉइंट होने वाली है, तो यानी कि रिफ्रैक्शन के बाद ये लाइट रे ये कुछ ऐसे निकल जाने वाली है। अब अगर तुम ध्यान दो तो तुम्हें दिखेगा कि ये दोनों इंसिडेंट रेस ये रिफ्रैक्शन के बाद रेटिना के ऊपर इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, ये रेटिना के कहीं पीछे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि हमें एक शार्प इमेज नहीं बनने वाली है इस पॉइंट ऑब्जेक्ट की इस रेटिना पे। तो यानी कि हमें ये बैटमैन ये थोड़ा धुंधला नजर आने वाला है। और ऐसा ही तो हो रहा था स्टार्टिंग के वीडियो में, जब हम फोकस कर रहे थे ट्री पे तो हमें बैटमैन की इमेज ये थोड़ी धुंधली नजर आ रही थी। तो ये तो होगी तब की बात जब हम फोकस कर रहे हो at objects kept at large distances, तो हमें पास की ऑब्जेक्ट्स ये थोड़ी धुंधली नजर आती है। अब आप बात करते हैं कि क्या होगा जब हम ऐसे ऑब्जेक्ट पे फोकस करें जो कि पास में रखी हो, जैसे कि ये बैटमैन, तो हमें पीछे की ऑब्जेक्ट्स ये धुंधली नजर क्यों आती है। तो अब इस बार हम फोकस कर रहे हैं बैटमैन पे। अब इसके रे डायग्राम्स बनाते हैं।
तो ये वाली रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही हो, ये तो अभी भी ऐसे ही पास करने वाली है, ये बिल्कुल ही अनडेविएटेड जाएगी और ये रेटिना पे यहाँ पे इंसिडेंट होने वाली है। अब देखो, इस बार क्योंकि हम बैटमैन पे फोकस कर रहे हैं तो यानी कि बैटमैन की शार्प इमेज बन रही होगी हमारी रेटिना के ऊपर और सारी रेस ये इंटरसेक्ट कर रहे होंगे रेटिना के ऊपर ही। तो यानी कि ये जो दूसरी वाली रे है ना, ये रिफ्रैक्शन के बाद ये कुछ इतना बेंड कर जाएगी कि ये अब यहाँ इस पॉइंट पे ही इंटरसेक्ट करने वाली है। तो अब इसे बेंड कर देते हैं हम। तो ये लाइट रे ये रिफ्रैक्ट करने के बाद कुछ ऐसे बेंड करेगी और फिर ये दोनों लाइट रेस यहीं पे इंटरसेक्ट करने वाले हैं रेटिना के ऊपर। तो यानी कि हमारी पॉइंट ऑब्जेक्ट की एक शार्प इमेज बनने वाली है रेटिना के ऊपर और इसलिए इस बार हम बैटमैन को क्लियरली देख पाएंगे। अब देखो, मुझे एक बात ये पता है कि जो incident light rays principal axis के पैरेलल जाए ना, वो रिफ्रैक्ट करने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस को प्रिंसिपल फोकस पे इंटरसेक्ट करती हैं। यानी कि ये वाला जो पॉइंट है ये हो जाना चाहिए इस बार प्रिंसिपल फोकस। आओ उसे लिख लेते हैं। इस केस में जबकि हम पास वाले ऑब्जेक्ट पे फोकस करें तो ये वाली पॉइंट ये हो जाएगी प्रिंसिपल फोकस। तो यानी कि हमारा प्रिंसिपल फोकस ये थोड़ा पास आ चुका है आई लेंस के और फोकल लेंथ इस केस में थोड़ी सी शॉर्ट हो चुकी है। अब देखो, जब हम बैटमैन पे फोकस कर रहे थे तो हमें पीछे रखी हुई ये पेड़ ये थोड़ी धुंधली नजर आ रही थी। अब देखते हैं कि इसके साथ क्या हो रहा है। तो ये हो गई रेस जो कि ट्री से आ रही थी, ट्री के किसी पॉइंट से आ रही थी। तो देखो, एक रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही थी वो तो अभी भी अनडेविएटेड पास करने वाली है, इसकी पाथ में तो कोई चेंज नहीं आने वाला है। लेकिन ये सेकेंड वाली रे जो कि पैरेलल जा रही थी प्रिंसिपल एक्सिस के, ये मुझे पता है कि ये अब रिफ्रैक्ट करने के बाद प्रिंसिपल फोकस से पास करने वाली है और क्योंकि हम बैटमैन पे फोकस कर रहे हैं तो इसलिए हमारी प्रिंसिपल फोकस ये अब यहाँ पे आ चुकी है। तो यानी कि ये रे अब इस पॉइंट से पास करने वाली है, कुछ ऐसे। अब देखो, इन दोनों ही इंसिडेंट रे का इंटरसेक्शन ये यहाँ पे कहीं हो रहा है रेटिना के पहले ही। इसका मतलब कि मुझे इस बार एक शार्प इमेज नहीं मिलने वाली है रेटिना के ऊपर, मुझे एक धुंधली इमेज मिलने वाली है इस ट्री की। और इसलिए जब हम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हों तो हमें पीछे रखी हुई ऑब्जेक्ट्स ये थोड़ी धुंधली नजर आती है। और ऐसा ही हमें देखने को मिल रहा था स्टार्टिंग के एग्जाम्पल में, जब हम बैटमैन पे फोकस कर रहे थे तो ट्री धुंधली नजर आ रही थी। अब देखो, ये तो केस हो गया तब का जब हम फोकस कर रहे हो पास रखी हुई ऑब्जेक्ट्स पे, फोकसिंग एट शॉर्ट डिस्टेंस। तो अभी तक हमने इंपॉर्टेंट चीजें ये देखी कि जब हमारी आंखें किसी पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हों तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये शॉर्ट होती है, और जब हमारी आंखें किसी दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हों तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये लॉन्ग होती है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी आंखें अपनी फोकल लेंथ को चेंज कर सकती हैं डिपेंडिंग ऑन वो किस चीज़ पे फोकस कर रही हों, और जब वो एक चीज़ पे फोकस करती हैं तो दूसरी चीज़ हमें धुंधली नजर आती है। तो यानी कि हमारी आंखों के पास एक स्पेशल पावर है जिसकी मदद से ये अपनी आई लेंस की फोकल लेंथ इसे बदल सकती हैं ताकि अलग-अलग डिस्टेंसेस पे रखे हुए ऑब्जेक्ट को फोकस कर पाए। अब देखो, इसी पावर को हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं पावर ऑफ एकोमोडेशन।
अब तुम ये सोच रहे होगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है राम? जहाँ तक मैंने पढ़ा है, एक पर्टिकुलर लेंस की फोकल लेंथ ये तो फिक्स ही रहती है, तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये बदल कैसे रही है? तो अब इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। देखो, जब हम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे थे तो हमारी फोकल लेंथ ये शॉर्ट आ गई थी, ये फोकस थोड़ी पास आ गई थी, और ऐसा इसलिए क्योंकि हमें इंसिडेंट रे को अब ज्यादा मोड़ने की जरूरत थी ताकि इंटरसेक्शन रेटिना पे हो और इमेज रेटिना पे ही बने। तो हमें ये सोचना चाहिए कि ये बेंडिंग किस चीज पे डिपेंड करती है, कैसे लेंस का हम इस्तेमाल करें ताकि इंसिडेंट रेस ज्यादा बेंड हो। तो असल में बेंडिंग डिपेंड करती है कर्वेचर ऑफ द लेंस पे। अगर तुम ज्यादा कर्व्ड लेंस का इस्तेमाल करोगे ना तो वो इंसिडेंट रेस को ज्यादा बेंड करने वाली है। देखो, अगर तुम एक फ्लैट लेंस का इस्तेमाल करो, जैसे कि मान लो कि रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, तो उस केस में लाइट रेस ये तो बिल्कुल भी बेंड नहीं करने वाली है, ये तो पैरेलल ही चली जाएगी अपने पाथ के। तो वैसे ही अगर तुम कर्वेचर को बढ़ाते रहो और कर्व करते जाओ तो ये ज़्यादा बेंड करने वाली है इंसिडेंट लाइट रेस को, और तुम्हारा फोकस ही और पास आता चला जाएगा। तो यानी कि इस केस में जब हम किसी पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हैं तो इस केस में हमारी लेंस ये थोड़ी ज़्यादा कर्व्ड है, कुछ ऐसे। ये देखो, ये ज़्यादा कर्व्ड है और इसलिए ये लाइट रे को ज़्यादा बेंड कर पा रही है। अब तुम ये सोच रहे होगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है यार, एक लेंस ये तो एक फिक्स्ड शेप की होती है ना, इसके शेप को मैं कैसे बदल सकता हूँ? तो देखो, हमारी आंखों के अंदर जो लेंस होता है ना, ये ग्लास का बना हुआ नहीं है, ये बना हुआ है एक जेली लाइक मटेरियल से, एक फ्लूइड से बना हुआ है। तो इसलिए तुम इसे पिचका सकते हो और इसके शेप को थोड़ा चेंज कर सकते हो, या फिर तुम इसे खींच सकते हो, इलोंगेट कर सकते हो और इसके शेप को थोड़ा और पतला कर सकते हो, कर्वेचर को और थोड़ा कम कर सकते हो। तो यहाँ इस केस में हमने इस लेंस को ये थोड़ा पिचका दिया है ताकि इसका कर्वेचर ज़्यादा हो गया है और ये ज़्यादा बेंड कर रहा है लाइट रेस को। और इस केस में हमने इसे पतला कर दिया है, इसके कर्वेचर को थोड़ा कम कर दिया है ताकि ये कम बेंड कर पाए लाइट रेस को। अब देखो, ऐसा कर पाने के लिए हमारी आंखों में होते हैं स्पेशल मसल्स, इन्हें हम कहते हैं सीलियरी मसल्स, जो कि हमारे लेंस को होल्ड करके रखती हैं और इन्हीं की मदद से लेंस की कर्वेचर बदल सकती है। देखो, जब हमें किसी पास के ऑब्जेक्ट पे फोकस करना हो तो सीलियरी मसल ये हमारे लेंस को पिचका देती है और इसकी कर्वेचर को मोटा कर देती है, बड़ा कर देती है, ताकि इंसिडेंट रेस ये ज़्यादा बेंड करें और फोकस पास में आ जाए। अब ऐसा ये कैसे कर पाती हैं, इसके बारे में तुम डिटेल में समझ सकते हो बायोलॉजी की वीडियो से। अब आओ कुछ और छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट बातें कर लेते हैं। अगर ये बैटमैन ये मेरी आंखों के थोड़ा और पास आ जाए, कुछ इतना पास, और मैं इसे अभी भी क्लियरली देख पा रहा हूं, तो अब एक बार इसका रे डायग्राम बना लेते हैं। अब क्योंकि मैं बैटमैन को क्लियरली देख पा रहा हूं, इसका मतलब कि बैटमैन की एक शार्प इमेज बन रही होगी मेरी रेटिना के ऊपर, यानी कि इंटरसेक्शन मेरे रेटिना के ऊपर ही हो रहा होगा। अब देखो, इसके लिए फोकस को थोड़ा और पास आना पड़ेगा।
और ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आती जाएगी वैसे वैसे लाइट रेस को हमें और बेंड करना पड़ेगा ताकि इंटरसेक्शन रेटिना के ऊपर ही हो जाए। अब देखो, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आ रही है वैसे वैसे हमारी फोकस ये भी पास आती जा रही है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये शॉर्ट हो रही है, वैसे वैसे हमारी फोकल लेंथ ये भी शॉर्ट होती चली जा रही है। अब देखो, अगर फोकल लेंथ कम हो रहा है, इसका मतलब कि हमारी ये लेंस ये पिचकती चली जा रही है, तभी तो फोकल लेंथ कम होता है ना। तो हमारी आई लेंस ये थोड़ी पिचक चुकी होगी कुछ ऐसे, और इसलिए फोकल लेंथ कम हो गया होगा। लेकिन देखो, ये आई लेंस के पिचकने की भी एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा ये पिचक नहीं सकती है। इसका मतलब कि इसके करस्पॉन्डिंग एक फोकल लेंथ की भी लिमिट होने वाली है। अब जितना ज़्यादा यहाँ पे लेंस पिचकेगी, उतना ही तो कम होने वाला है हमारा फोकल लेंथ। अब अगर एक लिमिट है जिसके बियॉन्ड ये लेंस पिचक नहीं सकती है, तो एक लिमिट होगी जिसके बियॉन्ड हमारा फोकल लेंथ ये कम नहीं हो सकता है। अब मान लो कि हमारी लेंस ये अभी अपने लिमिट को पहुँच चुकी है, इससे ज़्यादा हमारी लेंस ये पिचक नहीं सकती है, यानी कि ये होने वाला है हमारा मिनिमम फोकल लेंथ, इससे ज़्यादा कम फोकल लेंथ नहीं हो सकती है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं ऑब्जेक्ट को थोड़ा और पास ले आऊँ तो क्या होने वाला है कि इसे चाहिए होगा कि लाइट रेस थोड़ा और बेंड करें ताकि इंटरसेक्शन रेटिना के ऊपर हो। लेकिन अब क्योंकि ये मिनिमम फोकल लेंथ है, इससे ज़्यादा कम नहीं हो सकती है फोकल लेंथ, तो यानी कि लाइट रेस अब बेंड नहीं होने वाली है और यानी कि लाइट रेस अब इंटरसेक्ट नहीं करेंगी रेटिना के ऊपर और हमें क्लियर इमेज नहीं मिलने वाली है। यानी कि ये वाली जो पोजीशन है ना, ये मिनिमम पोजीशन होने वाली है जिसपे कि हमें एक क्लियर इमेज मिले। अब इसलिए इस पोजीशन का हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं नियर पॉइंट। अब उसे लिख लेते हैं नियर पॉइंट, और इसे हम डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर डी के साथ। देखो ये मिनिमम डिस्टेंस है जहाँ पे तुम अगर एक ऑब्जेक्ट को रखो तो उसकी एक क्लियर इमेज बनने वाली है, उसे हम क्लियरली देख पाने वाले हैं। अब अगर बैटमैन इस पॉइंट से और पास आ जाए तो तुम्हें दिख रहा होगा कि यहाँ पे इंटरसेक्शन ये रेटिना के ऊपर नहीं हो रहा है, यानी कि हमें एक शार्प इमेज नहीं मिलने वाली है, यानी कि हमें बैटमैन ये धुंधला दिखाई देने वाला है। और देखो ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि हमारी लेंस अब इससे ज़्यादा और पिचक नहीं सकती है, यानी कि हमारी फोकस ये और ज़्यादा पास नहीं आ सकती है और इसलिए लाइट रेस ये ज़्यादा बेंड नहीं करने वाली है और इंटरसेक्शन कहीं और होने वाला है रेटिना के बजाय, और इसलिए हमें एक धुंधली इमेज मिलने वाली है। अब देखो जनरली क्या होता है कि ऑन एन एवरेज इंसानों का नियर पॉइंट ये आँख से कुछ 25 सेंटीमीटर की दूरी पे होता है, 25 सेंटीमीटर की दूरी पे। अब हाँ, अलग-अलग इंसानों का अलग-अलग नियर पॉइंट हो सकता है अलग-अलग डिस्टेंस पे, और इनफैक्ट ये एज के साथ भी वेरी करता है, लेकिन तुम अपना नियर पॉइंट ये खुद से कैलकुलेट कर सकते हो। तुम एक उंगली लेना और उसे आँख के बहुत ही करीब रख देना, तो तुम्हें वो बहुत ही धुंधली दिखने वाली है। अब धीरे-धीरे जैसे-जैसे तुम उंगली को दूर लेते जाओगे ना, तो एक पॉइंट पे उंगली क्लियरली दिखना चालू कर जाएगी और तुम फिर मेजर कर लेना कि क्या डिस्टेंस है उंगली और तुम्हारी आंख के बीच में। ये हो जाने वाली है तुम्हारी खुद की नियर पॉइंट।
अब तुम ये सोच रहे होगे कि अगर एक नियर पॉइंट है तो वैसे ही एक फार पॉइंट भी होने चाहिए, यानी कि फारदेस्ट पॉइंट जहाँ पे अगर मैं एक ऑब्जेक्ट को रखूँ तो वो मुझे क्लियरली दिखे और उसके बाद ऑब्जेक्ट धुंधली हो जाने वाली है। लेकिन देखो सरप्राइजिंगली यहाँ पे हमारे पास कोई भी फार पॉइंट नहीं होती है। तुम ऑब्जेक्ट को कहीं भी रख दो, कितनी भी दूर रख दो, तुम्हें वो क्लियरली दिखने वाली है। जैसे कि तुम अगर स्टार्स को भी ले लो ना, स्टार्स तो बहुत ही बहुत ज़्यादा दूर है, इन्फिनाइट डिस्टेंस पे हैं, तो उनकी भी एक क्लियर इमेज हमारे रेटिना पे बन जाती है और इससे उन्हें भी हम फोकस कर पाते हैं। तो इसलिए हम इंसानों के पास कोई फार पॉइंट नहीं होती है, केवल नियर पॉइंट होती है, जो कि हो गई ऑन एन एवरेज 25 सेंटीमीटर्स की दूरी पे। अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा कि हमारी आँखें ये अपने फोकल लेंथ को चेंज कर सकती हैं डिपेंडिंग ऑन हम कितने दूर के ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हैं। अब इसी स्पेशल पावर को हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन। लेकिन देखो इसकी भी एक लिमिट होती है। अगर ऑब्जेक्ट को ज़्यादा ही पास आ जाए तो हमारी आई ये अपने फोकस को और ज़्यादा डिक्रीज नहीं कर पाएगी और इसलिए इस ऑब्जेक्ट को फोकस नहीं कर पाएगी ये रेटिना पे, और ये ऑब्जेक्ट हमें ब्लर्ड दिखने वाला है, धुंधला दिखने वाला है।